तो आप वेट करो, डेफिनेटली साठ पैसे आएगा, वहाँ पर आप एंट्री कर सकते हो। मेरे हिसाब से साठ पैसे में एक अच्छा बाय बनता है। हेलो दोस्तों, एक बार दोबारा से आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल पर। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करने के लिए दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। नीचे आपको हमारे लिंक्स दिख रहे होंगे, टेलीग्राम का लिंक है, ट्विटर का लिंक है, इंस्टाग्राम का लिंक है, और आप हमें वहाँ पर फॉलो कर सकते हो, राइट। मैं वहाँ पर कुछ ना कुछ अपडेट करता रहता हूँ स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट, तो डेफिनेटली आप मुझे वहाँ भी फॉलो कर सकते हो। दोस्तों अगर आप चैनल में नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, वो लाल कलर का आपको बटन दिख रहा होगा, साथ में बेल को दबाना ना भूलिएगा ताकि आप हमारे नोटिफिकेशन रिसीव कर पाओ। तो दोस्तों आप लोगों के बहुत सारे कमेंट आए थे, क्वेश्चन आए थे regarding F C S software solution limited के ऊपर, तो मैंने एक सोचा स्टॉक के ऊपर एक छोटा सा वीडियो बना देता हूँ। इस वीडियो के माध्यम से मैं शेयर करूँगा कि आपको इस स्टॉक को बाय करके चलना चाहिए करंट प्राइस में या नहीं करके चलना चाहिए। अगर आपको फ्यूचर में इस स्टॉक को बाय करना है तो क्या बेस्ट एंट्री पॉइंट रहेगा, स्टॉप लॉस रहेगा, टारगेट रहेगा, वो सब हम जानेंगे दो चीज़ों से। एक, एक होगा इसके चार्ट के माध्यम से और दूसरा होगा फंडामेंटल एनालिसिस के माध्यम से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहले हम स्टॉक के फंडामेंटल एनालिसिस से। स्टॉक का नाम जैसे आपको पता ही है F C S software solution limited है। बेसिकली इसका काम सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट कंपनी है, राइट। और N S E B S E दोनों में लिस्टेड कंपनी है। और एन एस ई में ये स्टॉक चल रहा है आपका 82 पैसे के आसपास, 82 85 पैसे के आसपास, और बी एस ई में चल रहा है 95 पैसे के आसपास। तो इसका जो मार्केट कैप है काफ़ी अच्छा मार्केट कैप है, एक सौ बासठ करोड़ का मार्केट कैप है। और ऑल टाइम लो हाई आप देख सकते हो, स्टॉक अभी ऑल टाइम हाई के आसपास ट्रेड कर रहा है। बुक वैल्यू के हिसाब से स्टॉक की जो वैल्यू होनी चाहिए 1.79 होनी चाहिए, मतलब स्टॉक्स काफ़ी सस्ते में आपको मिल रहा है अभी, राइट। और आगे लेके चलते हैं इसके कुछ और देख लेते हैं फैक्ट कि स्टॉक में और क्या क्या अच्छी चीज़ें हैं। और दोस्तों स्टॉक में एक और बात अच्छी निकल के आती है कि stock is debt free. Yes, company में ऑलमोस्ट कर्जा मुक्त है, कंपनी में एक रुपये का कर्जा नहीं है, अगर होगा भी तो दे सकती है। जैसे मैंने आपको बताया स्टॉक अपने बुक से काफ़ी सस्ते में ट्रेड कर रहा है, तो ये दो पॉइंट काफ़ी अच्छे पॉइंट्स हैं कि स्टॉक ऑलमोस्ट डेट फ्री है और स्टॉक अपने बुक से काफ़ी सस्ते में ट्रेड कर रहा है। जब भी अगर ये दो चीज़ें आपको मिलती है तो आप स्टॉक को बाय कर सकती हो, ठीक है। लेकिन आपको एक चीज़ ध्यान रखना होता है कि आपको एंट्री पॉइंट किस प्राइस में लेना है, राइट, कि आप ऐसा एंट्री पॉइंट ले जो आपको एक अच्छी रिटर्न वहाँ से दिखा सके। ऐसा नहीं कि आप ओवरबोट जोन में इसको बाय कर रहे हो, मतलब जहाँ पर सेल, सेलर एक्टिवेट हो वहाँ पर बाय नहीं करना है, आपको वहाँ बाय करना है जहाँ पर आपको एक अच्छा प्रॉफिट मिल सकता है। इसके लिए आपको चार्ट का सहारा लेना पड़ता है। तो चार्ट में आपको दिखाऊंगा कि हमें किस बेस्ट प्राइस में एंट्री करनी है और हमारा स्टॉप लॉस और टारगेट क्या रहना चाहिए। तो दोस्तों मैंने क्वार्टरली रिजल्ट्स खोल रखे, आप देख सकते हो। इसमें आपको पूरे के पूरे क्वार्टरली रिजल्ट दिख रहे होंगे स्क्रीन में आपके। अगर आप देखोगे इसमें तो इसका जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है आप देख सकते हो जून क्वार्टर में और सितंबर क्वार्टर में इंक्रीज हुआ है ऑलमोस्ट थर्टी परसेंट के आसपास। एक अच्छा फिगर ये है, मतलब ऑपरेटिंग प्रॉफिट में मार्जिन में काफ़ी अच्छी इंक्रीमेंट देखने को मिली है। दोस्तों अगर मैं बात करूँ उसको नेट प्रॉफिट की, तो जून क्वार्टर में इसको एक करोड़ के आसपास का प्रॉफिट हुआ है और सितंबर क्वार्टर में इसको 1.38 करोड़ का आसपास का प्रॉफिट हुआ है। मतलब कंपनी देख सकते हो लगातार कुछ क्वार्टर से, लगातार कुछ क्वार्टर से लॉस मेकिंग कंपनी थी, ठीक है, लेकिन इस बार इसने एक अच्छा प्रॉफिट शो किया है जून क्वार्टर और सितंबर क्वार्टर में। देख सकते हो मार्च में इसका जो लॉस था वो 15 करोड़ के आसपास था, माइनस पंद्रह करोड़ के आसपास था, और माइनस पंद्रह करोड़ से कंपनी ने ऑलमोस्ट दो करोड़ का प्रॉफिट शो किया। एक बहुत बड़ा नंबर है, कंपनी के जो प्रॉफिट है काफ़ी अच्छे हो चुके हैं। तो इसका मतलब दिसंबर क्वार्टर में क्या अच्छा प्रॉफिट दे सकती है, शायद दे सकती है, इसलिए स्टॉक का जो प्राइस है उस चीज़ को डिस्काउंट कर रहा है। अगर बात करूँ उसके अर्निंग पर शेयर में, देख सकते हो दोस्तों अर्निंग पर शेयर भी इसका पॉजिटिव हो चुका है, राइट। अब देख लेते हैं इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न। दो दोस्तों मैंने शेयर होल्डिंग पैटर्न खोला हुआ है स्टॉक का, देख सकते हो आप प्रमोटर की होल्डिंग ऑलमोस्ट ट्वेंटी परसेंट के आसपास है, नाइनटीन पॉइंट सिक्स फाइव के आसपास है, और इसमें जो पब्लिक है ऑलमोस्ट एट्टी परसेंट है। पर इसमें जो एक छोटा सा डाउट है वो डाउट यही है कि स्टॉक में जो प्रमोटर की होल्डिंग है बीस परसेंट है, ठीक है, कंपनी को प्रॉफिट हुआ लगातार दो, दो क्वार्टर में, लेकिन प्रमोटर ने देख सकते हो एक रुपये की होल्डिंग इंक्रीज नहीं करी। मतलब ये सोचने वाली बात है कि कंपनी को प्रॉफिट हो रहा है दो करोड़ एक करोड़ का, लेकिन कंपनी के प्रमोटर्स अपनी होल्डिंग इंक्रीज क्यों नहीं कर रहे। अगर वो एक परसेंट से भी इंक्रीज कर लेते, आधा परसेंट से भी इंक्रीज कर लेते, तो मैं बोलता हूँ स्टॉक फ्यूचर में मुझे एक अच्छा स्कोप दिख रहा है, मतलब ग्रोथ दिख रही है। कुछ ना कुछ स्टॉक के अंदर चल रहा है जिसमें आपको सोच विचार करना चाहिए। शेयर होल्डिंग पैटर्न के हिसाब से इतना अच्छा नहीं लग रहा है, लेकिन स्टॉक की वैल्यूएशन के हिसाब से स्टॉक काफ़ी अच्छा लग रहा है, प्रॉफिट अच्छे है, लास्ट दो क्वार्टर के अच्छे प्राइस में मिल रहा है, वो क्वेश्चन मार्क है। और टारगेट क्या रहेंगे वो अभी हम चार्ट के माध्यम से देख लेंगे। और कंपनी का बिजनेस अच्छा बिजनेस है। तो अब दोस्तों आगे बढ़ता हूँ, लेके चलता हूँ उसके चार्ट की तरफ। चार्ट क्या कह रहा है इसका, हमें बाय करके चलना चाहिए या नहीं करके चलना चाहिए, होल्ड करना चाहिए, हमें वेट करना चाहिए, देख लेते हैं एक बार। तो आपको मैं चार्ट शेयर करने से पहले एक छोटा सा एग्जाम्पल दे देता हूँ, ठीक है। ये एग्जाम्पल शायद आपको बहुत हेल्प करेगा आपकी ट्रेडिंग में। वो क्या है दोस्तों, देख सकते हो कि ये आपको याद होगा, ये एक स्टॉक था हमारा, ठीक है, खांड वाला सिक्योरिटी लिमिटेड, इसमें हमें एक सौ चौवालीस परसेंट की रिटर्न आ रही थी, इतनी मेरे ख्याल से दिखा रहा था, ठीक है। तो बहुत सारे लोग क्या कर, बोल रहे थे सर कि हम स्टॉक को क्या बाय कर ले, मतलब जब ये चला था बाईस रुपये और बीस रुपये के आसपास चल रहा था, तो मैंने आपको बहुत क्लियर कहा था इस प्राइस में एंट्री नहीं करना है, आपको मौका मिलेगा, आपको मौका मिलेगा नेक्स्ट मंथ, तब आप एंट्री कर सकते हो। देखो अगर आपने उस प्राइस में बाय कर लिया होता बीस रुपये बाईस रुपये के आसपास, तो अभी स्टॉक का प्राइस चल रहा है अठारह रुपये के आसपास, मतलब आपको नुकसान होता है। मतलब स्टॉक मार्केट में एक चीज़ मैटर करती है, वो है आपका एंट्री पॉइंट। अगर आपको अपना एंट्री पॉइंट पता है तो आप डेफिनेटली एक अच्छा मुनाफा कर सकते हो। अगर आपको अपना एंट्री नहीं पता है, मतलब अच्छी एंट्री नहीं हो रही है आपकी, तो आप नहीं कर सकते हो। इसलिए मैंने आपको बोला था कि वो वेट करना है। और जो स्टॉक अभी मैं बात कर रहा हूँ F, F C S software limited, इसमें भी जो एंट्री पॉइंट है अभी वो अच्छा नहीं नज़र आ रहा है मुझे, तो आपको उसमें वेट करना पड़ेगा। मैं आपको एक उसमें एक एंट्री पॉइंट दूंगा, जब वो स्टॉक उस एंट्री में आएगा तब आप इसको बाय कर सकते हो, उससे पहले इसको बाय मत करना, आप उसमें ट्रैप हो सकते हो, ठीक है। तो ये एग्जाम्पल दिखाने का पर्पस वही था, राइट।
अब दोस्तों मैं लेके चलता हूँ स्टॉक के आपके चार्ट की तरफ। दोस्तों अगर आपको कुछ भी समझ आ रहा है तो डेफिनेटली लाइक करना, शेयर करना, और शेयर कर सकते हो ट्विटर में, टेलीग्राम में और व्हाट्सअप में, और आपको आप किसी को भी मेल कर सकते हो, ठीक है। तो डेफिनेटली वो करके जाना और लाइक तो पक्का करके जाना। दोस्तों मैंने आपका FCS software का वीकली चार्ट खोल रखा है, ये एनएससी का चार्ट है, ठीक है। तो ये वीकली चार्ट है, डेली चार्ट है, दोनों चार्टों से आपको समझाऊंगा कि मैं स्टॉक में क्या देखता हूँ। तो दोस्तों देख सकते हो मैंने कुछ ऊपर रेजिस्टेंस लाइन ड्रॉ कर रखी है, उसका मतलब क्या है पहले वो एक्सप्लेन कर देता हूँ। देखो ये जो लाइन है एक रुपये, ये एक रुपये इसका एक रेजिस्टेंस एरिया आर वन आप बोल सकते हो, तो यहाँ पर एक प्रॉफिट बुकिंग आएगी, ठीक है। तो एक प्रॉपर एक रेजिस्टेंस एरिया है। उसके बाद जो रेजिस्टेंस निकल के आता है दो रुपये निकल के आता है, तो दो रुपये इसका are to हो गया, ठीक है। लेकिन पहले आर वन के ऊपर तो क्रॉस कर दे, उसके बाद हम are to के लिए वेट करेंगे, लेकिन पहले आर वन में प्रॉफिट बुकिंग बनती है। तो अभी इस प्राइस में बाय करना बनता है? बिल्कुल नहीं बनता है। अब क्यों नहीं बनता समझो बात को। देखो अभी चार्ट मैंने खोला हुआ है आपके सामने, ये देख सक-, देख सकते हो 2014 से लेके आपको देखने को मिल रहा होगा, 2014 से लेके, ठीक है, 2021 तक का पूरा चार्ट है, ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट सिक्स ईयर का ये चार्ट है पूरा। तो देखो इसमें मैंने ये वीकली चार्ट खोला हुआ है, आपको ऊपर देखने को मिल सकता है वीकली चार्ट में। तो देखो दोस्तों ये एक रेजिस्टेंस एरिया था फर्स्ट टाइम, ये रेजिस्टेंस एरिया था, ये दूसरा रेजिस्टेंस एरिया था, इसने दूसरी बार टेस्ट किया, इसने तीसरी बार टेस्ट किया, इसने चौथी बार टेस्ट किया, इसने पांचवी बार टेस्ट किया, ठीक है। पांचवी बार इसने ऑलमोस्ट कितने पैसे के आसपास टेस्ट किया, ये जो रजिस्टेंस निकल के आता है साठ पैसे निकल के आता है। साठ पैसा एक रजिस्टेंस एरिया था लगातार चार से पाँच सालों का, राइट। और चार से पाँच सालों का एक रजिस्टेंस एरिया है साठ पैसे। जब जैसे इसने इस प्राइस को ब्रीच किया, आप देख सकते हो इसमें अच्छी खासी मूव आ गई और करेंटली चल रहा है नब्बे पैसे के आसपास स्टॉक। तो अब आपको क्या करना है, अब आपको वेट करना है जब तक ये स्टॉक दोबारा से साठ पैसे के आसपास आपको दिखता नहीं है तब तक आप इसको बाय मत करके जाना, ठीक है। ये मेरी एनालिसिस कहती है कि डेफिनेटली स्टॉक आपको साठ पैसे दिखा सकता है। क्यों? उसका एक रीजन है। तो यही होता है प्राइस एक्शन, प्राइस एक्शन का यही तरीका होता है। ये पूरा एक रजिस्टेंस एरिया था, इसके बाद स्टॉक यहाँ इसने आप देखते हो ब्रेकआउट किया, ब्रेकआउट के बाद ये एक रुपये के आसपास यहाँ रजिस्टेंस ले सकता है, उसके बाद ये दोबारा नीचे आ सकता है और नीचे आने के बाद इसको डेफिनेटली यहाँ पर इसको सपोर्ट लेना पड़ेगा जो निकल के आता है साठ पैसे, ठीक है। साठ पैसे और पैंसठ पैसे हो सकता है वो। तो साठ पैसे अगर स्टॉक आपको दिखता है तो आप डेफिनेटली इसको ग्रैब कर सकते हो, लेकिन इस प्राइस में बाय मत करना, ये इस प्राइस में अच्छा मुझे नहीं लग रहा है। मैंने खोला था टिकर टैप की वेबसाइट है, उन्होंने भी लिखा है कि ये एंट्री पॉइंट अच्छा नहीं है। क्यों? क्योंकि ये अभी प्राइस ओवरबोट जोन में चल रहा है, ठीक है। टिकर टैप के हिसाब से भी अभी ये प्राइस अच्छा नहीं है। क्यों? ओवरबोट जोन में चल रहा है, हिसाब से अभी एंट्री पॉइंट इसका अच्छा नहीं है। आप वेट करो, आपको डेफिनेटली साठ पैसे दिखाएगा, दिखाने के लिए एक महीने भी ले सकता है, दो महीने भी ले सकता है। तो आपको पेशेंस और कन्विक्शन के साथ उसमें वेट करना पड़ेगा। कन्विक्शन हमारा सही है कि साठ पैसे आएगा, लेकिन आपको साथ में पेशेंस देना होगा। तो आप वेट करो, डेफिनेटली साठ पैसे आएगा, वहाँ पर आप एंट्री कर सकते हो। मेरे हिसाब से साठ पैसे में एक अच्छा बाय बनता है। अब आगे लेके चलता हूँ डेली चार्ट में। तो अब आप क्वेश्चन होगा सर आपका कि सर आप इसको बाय करोगे, मैं बोलूँगा मैं शायद इस स्टॉक को बाय नहीं करूँगा। क्यों नहीं करूँगा? दो रीजन है। दो रीजन के देख सकते हो, ये बीस पैसे के आसपास स्टॉक ने इस एरिया में बीस पैसे के आसपास बहुत अच्छा टाइम बिताया है। तो बीस पैसे में ये स्टॉक अच्छा बाय बनता था। तो जून जुलाई में अगर मैं वीडियो अपलोड करता तो डेफिनेटली स्टॉक को मैं बाय करता और बीस पैसे में आपको बाय करने के लिए कहता वीडियो के माध्यम से। जैसे आपको पता है मैंने आपको बहुत सारे स्टॉक बीस पैसे के आसपास बाय बोले हैं, वहाँ पर हमें एक अच्छी रिटर्न देखने को मिल रही है। एग्जाम्पल के तौर पर आपको पता है mahacorp हमारा ऑलमोस्ट ढाई सौ परसेंट के आसपास अभी रिटर्न दे रहा है ऑलमोस्ट, ठीक है, टू फोर्टी के आसपास दे रहा है। तो ये भी वो एक एग्जाम्पल है। ये स्टॉक अगर मैं आपको बीस पैसे में देता तो आज आपकी जो रिटर्न होती, आप कैलकुलेट कर लो, पाँच सौ परसेंट की रिटर्न आती। और डेफिनेटली मैं कहता हूँ mahacorp में भी आपको फाइव हंड्रेड परसेंट की रिटर्न एक बार फ्यूचर में दिखाएगा। फ्यूचर में एक बार पाँच सौ परसेंट की रिटर्न आपकी बुक्स में दिखाएगा अगर आपने बीस पैसे में बाई किया है। तो ये स्टॉक भी सिमिलर वही था। तो मेरे हिसाब से अगर मैं इसको बाय करता तो बीस पैसे में बाय करता। अगर बीस पैसे में मैं बाय नहीं कर पाया किसी रीजन से तो मैं बाय करता इसको दोबारा इस एरिया में, जो निकल के आता आपका, ये निकल के आता आपका फोर्टी पैसे के आसपास, ठीक है, इस एरिया में मैं इसको बाय करता। और अगर अभी बोलो सर अगर आप अभी अस्सी नब्बे पैसे चल रहा आप बाय करोगे, मैंने बताया ना मैं बिल्कुल बाय नहीं करूँगा, मैं वेट करूँगा इसको या नीचे आने का। ये डेफिनेटली यहाँ सपोर्ट लेगा जो निकल के आता साठ पैसे। तो साठ पैसे अगर आपको मिलता है स्टॉक तो डेफिनेटली ग्रैब कर लेना, ठीक है। और ऐसा भी नहीं आप पूरा अपना कैपिटल लगा दो, नहीं, आपको अपना रिस्क पता होना चाहिए। रिस्क मतलब आप अपना कुछ हिस्सा लगाओ प्रॉफिट का, या अपना कैपिटल का कुछ हिस्सा लगाओ साठ पैसे के आसपास। ऐसा नहीं आप पूरा का पूरा कैपिटल एक स्टॉक में इन्वेस्ट कर दो। अगर आप ऐसा करोगे तो आपसे बड़ा मूर्ख आदमी कोई नहीं होगा। इस वीडियो को यहीं समाप्त करता हूँ। मेरे हिसाब से ये स्टॉक आपको साठ पैसे में एक अच्छा बाय बनता है। प्रॉफिट के हिसाब से स्टॉक अभी अच्छा लग रहा है लास्ट दो क्वार्टर से, और शेयर होल्डिंग पैटर्न ठीक ठाक है, इतना अच्छा नहीं है। जिस प्राइस में अभी ये चल रहा है वहाँ बाय करके चलना चाहिए, मेरे हिसाब से बिल्कुल बाय नहीं करना चाहिए। और जिन्हों जिनके पास स्टॉक है पहले से तो उनको क्या करना चाहिए, मेरे दस पैसे के आसपास, एक रुपये पाँच पैसे के आसपास थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग करनी चाहिए। थोड़ी मतलब आप twenty percent thirty percent profit booking कर लो, ठीक है। मेरा ये आपके लिए सलाह रहेगी इस स्टॉक में। तो भाई इस वीडियो को यहीं समाप्त करता हूँ। अच्छा लगा तो डेफिनेटली लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना। मिलता हूँ आपको अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, thank you so much, safe trading, happy trading, peace out.